मैं मा हूं, धर्ती मा संसार में दो प्रकार के लोग होते हैं एक वे जो ये जान लेने के बाद कि वे सीधी रहा पर नहीं थे अपने सोचने का ढंग बदल देते हैं सुधर जाते हैं दूसरे वे जो अपने आपको सुधरना अपनी हार समझते हैं उनका एहंकार उन्हें सुधरने नहीं देता उनके सोचने समझने के शक्ते जूटे एहंकार के बोज तले पिसकर रह जाती है गुरु शुक्राचारे ने अपनी आँखों से देखा कि उनके दोनों पुत्र, शंड और अमर्क मारे गए और फिर प्रहलाग ने शिविष्णु भगवान की सहायता से उन्हें पुनर जीवित कर दिया मगर उनका एहंकार इस हार को स्विकार करने से इनकार कर रहा है जब उनकी ये दशा है तो हिरने कशिपू से ये आशा रखना ही व्यर्थ है कि वो प्रहलाद को सच्चा मान लेगा क्योंकि वो तो एहंकार के गुरु शुक्राचारे से भी आए है केवल भगवान शिविश्णु के बैरी है किम्तु हिरने कशिपो तो स्वयम को भगवान मनवाने पर अड़ा हुआ है देखना ये है कि अपनी इसहार का वो किस प्रटार सामना करता है तू तू आपके भी जीवित है हाँ पिताशी भगवान विश्णु के गुरुपासे में बच गया किन्तु मैं आपसे ये पुछता हूँ कि आपके आगया अनुसार मेरा वद्ध हो जाता तो क्या आप मुझे पूना जीवत कर सकते थे बंद कर अपना प्रलाप गुरुदेव कहाँ है कहाँ गुरुदेव मैं यहां हूँ देतेंद्र यह मैं क्या देख रहूं गुरुदेव शंडोरा मर्क के निर्जीर स्वर आपका पहली बार पहली बार जुका हुआ सिर और यह는지 विद्ज़्ट प्रहलाद यह मैं क्या देखना गुर्देव कई मैं सोपन तो नहीं देखा नहीं वद्ष रण कर शुकू यह सत्य अत्यंत कटू सत्य हिए है कि मैंने कृत्या करिभाग द्वारा कि बहलात का अंद करना चाहा था कि से YouTube अरंतुराक्षि से ग्रिट्या ने उलटे मेरे दोनों पुत्रों शंड और मर को माड़ा ला कि यही तो खेद लज्जा का विश है मेरे दोनों पुत्रों का जीवन तुम्हारे विरोधी पुत्र प्रलात की दया का दान कि मेरी शक्ति कि तुम्हारे पुत्र की शक्ति के समख्ष मैंने आज तक कभी हाल नहीं मानी है कि तुम्हाज आज मैं अपनी हार से उकाल रहता हूँ नहीं नहीं गुर्देव नहीं यह नहीं हो सकता है यह नहीं हो सकता हुआ है ऐसा नहीं होने दूंगा तेरे विश्णुने मेरे भाई को चीना मेरी बैन को चीना और अब मेरे गुरुदेव को चीन लिया तेरे विश्णुने अब तक कि अब इसलिए बच्टा रहा क्योंकि मैंने तेरे वत का कारभार दूसरों को सौपा क्योंकि मैं तेरे लक्त से अपने हाथ नहीं रंगना चाहता था किन्तों आप यह अशुपकार मुझे स्वायम करना होगा करता है अब यह संसार देखेगा यह पिता अपने पुत्र का वत कैसे करता है करता है सारे संसार में घुमा जाएगा तेरा शीष तोकि संसार में जो भी विश्णु भक्त बचा है तेरा कटा हुआ शीष देखकर विश्णु का नाम भूल जाएगा मा यहां बेटे सब को चेताव नहीं देता हूं कि कोई मेरे और इस दुष्ट के बीच आने का सहस न खरें हे आधरन्य पिताशी मेरे और आपके बीच तो कोई बहुत पहले से आरंबी से उपस्तित है कौन है वो मेरे श्री विश्णु भगवान प्रेलाद कहा है वो मुझे क्यों ने दिखाई देता आप अपने मन से जूटा अंकार हटा दीजे वे आपको भी दिखाई दे जाएंगे जूट बोलता है तो जूट बोलता है तेरे विश्णु में इतना सहस नहीं कि वो मेरे भगवान हिरनकशबू के समीप आ सके समीप नहीं पिताशी वे तो आपके बीतर भी है बस आप देखने का प्रैतने नहीं करते तो रोक ले अपने जीप रोक ले अन्य था सबसे पहले मैं तेरी जीप काटकर फैक दूँग जिस पर तो बार बार मेरे भाता श्री और के हत्यारे का नाम ले रहा है आप जीप काटदेंगे तो मैं मन ही मानुन का नाम लूँगा मेरे विश् столькоलिय स्मरणी परियापता है वेहर मन में है कंकं में है अ अ hasbro करा गिश्ण सोंस्तं में है हाहा पुताशी मेरा विश्णु स्लोस्तं में विस सोलिको ईसलोसल्ब को अगनी से तपाओ विशनार के बाद एवि ला बनाओ कि विश्णु लोक में आपका स्वागत है आधी प्रजापते लक्षवी नारायन रोकिए इस नरसी नहार को रोकिए नहीं तो अनर्थ हो जाएगा हाँ भी कोई उपाय बताईए ब्रमा जी मेरी समझ में नहीं आ रहा है मैंने प्रलात के भागे लेक में उसे हिरन कश्वपु के हाथों मारा जाना नहीं लिखा है दूसरी और मैंने हिरन कश्वपु को भी ऐसा वर्दान दे रखा है कि वो मर नहीं सकता इसलिए मैंने सदैव यही कहा है है ब्रमा कि वर्दान देने से पहले यह अवश्य सोच लेना चाहिए कि वर्दान किसे दिया जा रहा है क्यूं दिया जा रहा है जिसे ये वर्दान दिया जा रहा है वो व्यक्ति इस वर्दान का पात्र है भी या नहीं और यदि है भी तो क्या वो उस वर्दान का उचित उप्योग करेगा या नहीं वो उस वर्दान को आत्म सुख का उपहार मानेगा या दूसरों को दुख देने का शस्त्र ए ब्रम्हा जिस प्रकार शिशु के हाथ में खड़ धमा देना अंदेखे संकट को निमंतरन देना है उसी प्रकार एक दुश्चरित रव्यक्ति को वर्दान दे देना अपने लिए और सृष्टी के लिए घातक घटनाओं को निमंतरन देना है आप सत्य कहते हैं पर धनुश से बांड निकल चुका है वर्दान तो मैं दे चुका हूँ अब क्या हो सकता है आपको कुछ तो करना ही होगा मेरे वर्दान के अनुसार हिरन कशपू न दिन में मर सकता है न रात में न घर के भीतर मर सकता है न घर के बाहर न धर्ती पर मर सकता है न आकाश में न कोई पशू से मार सकता है न मानवा थ्वा देवता न कोई अस्त्र उसकी मृत्यु का कारण बन सकता है और नहीं शास्त्र बहुत चटल समस्या है ब्रह्माजी मुझे आपके वर्दान का मान भी रखना है और पुत्र प्रलाद के रख्षा भी करनी है आप सक्त्र कह रहे हैं मुझे कुछ तो करना ही होगा आप सक्त्र कह रहे हैं मुझे है और अपस्त्र प्रहस्त्र आपके पुत्र आपके देना ही है और अपक लुट्ट आपके रह देना का युद तो करी रहे है अचो नहीं स्वामी तो निचे मेरे लाख को छोड़ दीजी उसे उसे श省खों कर दीजी सै क्रेश्य किarter श्क्राइब इस लोगे बदले जाहिए यहाउच पांट लेट करणि हом पत्र क्या कहा तो तुमने तोANT बंप तेरा विश्णु है कि युदि इस लोग में तेरा विश्णु है तो जा गले लंग इसके जा आगे वर्दुष्ट अपने विश्म का आलिंगं कर जा जो आग्या पिताश्री आपका आशिर्वात चाहिए ओम नमू भग्वति वासु देवाया ओम नमू ओम नमू ओम नमू भग्वति वासु देवाया ओम नमू भग्वति वासु देवाया मैं अपने विश्म की गलें लगगया देश्री दृत कप्ती अवस्ष तेरे पास माय वी शक्तिया है जिसकी सहायता से तुने इस लोस्ताम को ठंडा कर दिया जनको बांदो इससे इसी खंबे से आज मैं इसके प्राण लेकर ही ताम दूगा बांदो इससे अम नमो भगवती वासुदिवाया अम नमो भगवती वासुदिवाया अम नमो भगवती वासुदिवाया अम नमो भगवती वासुदिवाया अमो भगवती वासुदिवाया अब तुझे कोई नहीं बचा सकता है तेरों विश्णू भी नहीं कर ले अपने विश्णू का मन भर के स्मारण कर ले यदि तेरे पथना मसार इस स्थम में विश्णू है तुझे कि वह बाहर मिकलकर तुझे दर्शन दे और तेरे वद्ध का ध्रिश्य भी देखे अब तुझे नहीं बचेगा अब तुझे नहीं बचेगा राज प्राणी प्राणी ठेशवरे स्थम में अप्राणी तुझे थ्याद प्राणी राध एफ जहां, कोछ जो पना रहां, अ आप बारे, ये जुडतिंगा हैं… एफ जुडतिंगा आप→, इन जुडतिंगा है ये उलिख़ डिंगा फ्रप्राइब कि आब से एफ हैं… दूब कर दिए टार अीफटर गुठ कर दो बुप सकते हैं। दोगे देन एक हो जाया है, व्याहिए रहा है, युछे पर नहीं कि खुडिए और बाह है युछे हैं, आवेल कि खशेशार ने युछेरे भूेशां डिया है, युछें थाहि हैं, युछें डियुछें लोग शादोबे कि अन्परावादों अम्हां। ऩॉलish को भॉछी लोपने भी वालो बहुच है झाल जॉगम जरोジャ imperial कि भी कि अइड़र बुछ झाल आगां जुछ नुछ टमच भी तेंग पूभला पूला इार नुछ एंग ुछ प्रुम्सार प्राइब है उन्मीर प्रुम कीजिए में झाल जात तुरते हैं। झाहा जो झाहा! को राइब टूझysis को न हुरम राइब एख गाह स करने टू राइब ज हुरम जगरम टूध राइब जियतhesion है बנतर तो फजयो प्रॉब यष्ट जब कर दोगे हैं बादा बादा एक रख़या कि लादा फесто कि लादाना फिन हुट। प्लाइन अचल पुटा है कि छोड़ी मुझे कि छोड़ी तो मैं तरी मुद्धियों दोर्थ तिरा काल मैं यह नहीं मर सकता क्यों नहीं मर सकता दुष्ट क्या तूने किसी माता के कर्प्त से चन्म नहीं दिया है प्रमा जी ने मुझे पर दांदिया एक्ति ना मैं दिन में मर सकता हूं दो देख दो इस समय न दिन है न रात्री यह संधयाकाल की बेला है मैं घर के भीतर मर सकता हूं ना घर के बाहर तू ना घर के भीतर है ना घर के बाहर तू इस समय चोखट पर है कि ना मैं धर्ध्टी पर मर सकता हूं आकाश में ब्रह्मा ने सत्य कहा था देख तू इस समय ना धर्ध्टी पर है ना आकाश में तू धर्ध्टी और आकाश के बत्य पैरिकूद मे और क्या कहा था भाग्य विदाता ने उन्होंने कहा था कि ना मुझे पशू मानेगा ना मानव मैं आधा नर्व और आधासी मेरा नाम नर्शी है और क्या कहा था कि मेरे हाथों में ना कोई अस्त्र है ना श्यस्त्र मैं अपने नखों से तेरा पूदर चीर का तेरा वध करने जा रहा हूं अरे बचाओं अरे बचाओं तेरा अंत निकटा चुका है मूठ तू बच जाता तो एक ऐसी परवबरा का जन्म होता जो समस्त्र स्रिष्टी के लिए अनर्थकारी सिध होती विदा जन्म दाता है यदि वही अपने पुत्र का वध करने लग जाए तो स्रिष्टी का क्या ह बचाओं पुआ बचाओं पुआ है एग लगो जहां लुवाँ, लगो जगाँ, लग़ाँ, लगाँ, लगो जगो जगे नगो जगा! God damn it! God damn it! पापी महापापी अधर्मी तूने मेरे भक्तों संतों बहाक्माओं और सत्य के पथ के पथिकों का जीवन संकट में डाल दिया था मेरी ही इच्छा से प्रालाद जैसे भक्त का चन असुरकुल में हुआ ता कि तेरे अभिमान को तेरा ही रक्त ललकारे और संसार को ये ज्यान भी हो कि असुरों में भी महापुरुशों का जन्म संभव है हे नराधम तुने ब्रह्मा से च्छल द्वारा एक वर्दान क्या मांग लिया तुने वास्तों में ये समझ लिया के तुझे मृत्तु से मुक्ति मिल गई मूर्ख परमेश्वर के अतिरिक जन्म और मृत्तु के चक्र से कोई मुक्त नहीं है तेरे मन में ये भ्रह्म समा गया के तू स्रेष्ठ है तू सर्वशक्ति मान है हे दुर्बुद्धी हे दुर्मते केवल इश्वर स्रेष्ठ है इश्वर केवल इश्वर सर्वशक्ति मान है केवल इश्वर सर्वशक्ति मान है शान्त हो जाएए है विश्वेश्वर शान्त हो जाएए नहीं आज संसार को ये ग्यात हो जाना चाहिए कि परमेश्वर की शक्ति को ललकारने वालों का क्या परिणाम होता है है जनार्दन है लक्ष्णीपति दुश्ट हरंड कश्यबू अपने परिणाम को पहुच गया है अब अपना क्रोग रोग लीजी अब नहीं अभिमानियों को ये ग्यात हो जाना चाहिए कि उनका अभिमानी सिर्व किस प्रकार पैरोतले रौंदा जाता है हे वासुदेव आपने न्याय कर दिया है फिरन कश्यबू के शरीर के साथ उसका अभिमान भी ठंडा पड़ चुका है अब अपने प्रकोप को समेट लीजिये नहीं तो समस्त रिष्टी उसकी चपेट में आ जाएगा इस पापी ने स्वयम को इश्वर कहा था स्वयम को सर्वशक्ति मान कहा था मेरे भक्तों को कश्ट दिया था देख ले आज समस्त संसार देख ले कि स्वयम को इश्वर कहने वाले स्वयम को सर्वशक्ति मान मानने वाले किस प्रकार धूल में मिला दिये जाते हैं हे दयानिधान हे क्रिपाजागर हे करना सिंदो मैं जानती हूं जब मानवता पे कोई संकर आता है जब कोई आपके भक्तों को सताता है तब आपके मन में क्रोध का ज्वार उमरता है परन्तु हे सर्वेश्वर आपके भक्तों के शत्रू को आपने अपने हाथों से मारा है अब तो आप शांत हो जाएए कैसे शांत हो जाओं अधर्म को कैसे जहन करूं अधर्म मेरे समक्ष मृत पड़ा है और अधर्म को तो मैं मृतक रूप में भी नहीं दे सकता पुत्र पुत्र इनके क्रोद का कारण है तुम्हारा कश्ट किवल तुम ही इनके क्रोद को शान्त करा सकते हो यदि इनका क्रोद शाम नहीं हुआ तो कला आ जाएगी सारी स्रिष्टी संकट में पढ़ जाएगी आओ पुत्र हे मेरे वाशुदे, मेरी विष्ण, मेरे मन में जहन्मी से आपकी चो चबी बसी है वो बड़ी सुन्द, बड़ी कोमल, बड़ी मन मोहक है मैंने हर पल उसी चबी को पुजा है हे जगदीश्वर, मुझे अपके इस विक्राय रूप से डर लग रहा है मैं जानता हूँ, आपके करोद का कारण है मुझे दी जाने वाली यात्मा है मुझे पहुचा है जाने वाला कष्ट उन यात्मा और कष्ट का आपकी कुरपा से अन्थो चुका है हे वासुदे, विश्वास कीजे मैंने अपसे अपने भाई, अन्लाद और गुर्जन, शंडर अमर की जिवन की विक्षा अवर्ष्य मांगी थी परन्तु पिताश्य की जिवन की विक्षा कदापी नहीं मांगूंगा मैं आपके बहरी थे, आपने न्याय कर दिया आप आप शांत हो जाईए और मुझे अपना वहम अदोरुप दिखा दीजे जो मेरे मन में बसा हुआ है हे वासुदे, मेरी विंती सुन लीजे मेरी प्रात्मा स्विकार कर लीजे तुम धन्य हो पुत्र तुम धन्य हो तुमने असुरों के बीच भक्ति की सुगंध पहलाई तुमने दानवता के अंधकार में सत्य का दीव जलाया तुमने असभ्यता की इस कीचड में सभ्यता का कमल खिलाया तुमने इतनी छोटी आयू में मेरी राह में इतने सारे कष्ट सहे परं तु अपने भैरे का साथ नहीं छोड़ा तुमने सब को ये दिखा दिया कि एक गुरु कैसा हो शिष्य कैसा हो शिक्षा कैसी हो मैं तुमसे अत्यंत प्रसन्न हो पुत्र प्रलाद अत्यंत प्रसन्न हो तुम मेरे परम भक्तों में गिने जाओगे जब तक ये समस्त संसार रहेगा, कोई भी तुम्हारा नाम कदावी नहीं भूल पाएगा हे पद्मनाप, हे वासुदेव, आपको कोटी कोटी प्रणाम, आपकी क्रपासे पुना एक बार सत्त की विजे हुई, पापी का अंत हुआ, पाप का नाश हुआ, मानुता की सबसे बड़े शत्रु, हिरन्य कशिपु को आपके हाथों मुक्ष प्राप्थ हुआ महादेवी, मानव मेरे सबसे प्रियरचना है, ये धर्ती तो मुझे स्वर्ग से भी अधिक सुन्दर लगती है, इसलिए जब भी कोई पापी धर्ती की सुन्दर्ता को नश्ट करने का प्रयास करता है, जब भी कोई नराधम मानव को या मानवता को रौंदने का प्रयास कर तो मैं अंद्रस्रिह बनकर उसका वक्ष स्थल फार देता हूं मैं वराह बनकर उसका उदर चीर देता हूं कि या फिर मैं मत्से बनकर उन दुराचारियों को जल्द समाथी दे देता हूं आपकी स्क्रिपा के लिए मानव और ध्लती के साथ साथ मैं भी आपके आभारे हूं कमलने जिस प्रकार आपने पुद्र पहलात की रक्षा की सारी संसार की माताओं की ओर से मैं आपको धन्यवाद देती हूं महादेवी जिस प्रकार संतान को दूद्र पिलाने के लिए किसी माता को धन्यवाद नहीं दिया जाता जिस प्रकार परिवार का पालन पोशन करने के लिए पिता को धन्यवाद नहीं दिया जाता और जिस प्रकार फल देने के लिए वरिक्ष को धन्यवाद नहीं दिया जाता उसी प्रकार अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए मेरा भी धन्यवाद देने की कोई आवशक्ता नहीं है महादेवी मैं तो पिता हूँ, सरवेश्वर हूँ और ये समस्त विश्व मेरा परिवार है भक्त प्रलाद तो मेरा एक महान भक्त है महादेवी और अपने भक्तों से मैं इतना अधिक प्रेम करता हूँ कि कदाचित स्वयम अपने आप से नहीं करता सकते है कमलनेन इसलिए तो हिरन्य कशिपों पर आपके एक रोध का इस्वरण करके मुझे अभी भी रोमान चो रहा है महादेवी एक पापी एक अत्याचारी कभी भी मेरी दया का पात्र नहीं हो सकता हिरन्य कशिपों के पापों का घड़ा मेरे भक्तों से रक्त से भर रहा था कोई भी दिन ऐसा नहीं था जिस दिन उसने मेरे भक्तों की हत्या न की हो जिस क्रूरता से उसने विश्णू नाम के बालक की हत्या कर दी, उसी क्रूरता से मैंने भी उसका वद कर दिया आपको उस पापी के लिए कैसा पहयानक रूप धारन करना पड़ा था? महादेवी अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए मैं कोई भी रूप धारन कर सकता हूँ जैसे आज नरसियं अवतार धारन करके मैंने उस पापी हिरन्य कशपू का वद कर दिया जो स्वयम अपने ही पुत्र का वद करना चाहता था केवल अपने पाखंड की रक्षा करने के लिए अपने स्वार्थ अपनी महत्वा कांख्षा के सामने वो ना तो राज धर्म को निभा पाया ना एक पती के धर्म को और ना ही पिता के धर्म को मैंने उसके वंश में प्रल्हाद जैसे बालक को जन दिया प्रल्हाद जिसका मुख मंडल देखकर स्वयम अत्याचार को भी दया आ जाए परन्तु हिरन्य कशिपू को दया नहीं आई महादेवी महादेवी ये धर्ती मैंने ऐसे अत्याचारियों के लिए नहीं बनाई ये धर्ती मैंने ऐसे हत्यारों के लिए नहीं बनाई इस धर्ती की सुंदर्ता धमाके से उजारने के लिए मैंने नहीं बनाई महादेवी इसलिए आज मैं ये पुना घोशना करता हूँ परित्रानाय साधू नाम विना शायच दुश्क्रताम धर्म संस्था पनार्थाय संभवामी युगे युगे जब जब धर्म पर संकट आएगा महादेवी और ये दुष्ट जन महात्माओं को कश्ट पहुंचाएंगे तब तब धर्म की रक्षा करने में आऊंगा धर्ती और मानवता की रक्षा करने में आऊंगा और हर युग में आता रहूंगा हो नहीं था एक दिन अभिमानी का नाश अंधियारा हारा सदा जीता सदा प्रकाश अहंकार जब कर गया अपनी सीमा पार भक्तों के हित में किया दुष्टों का संहार दुष्टों का संहार जो सुनेगा ये फुरान भाएगा सुख और गान भाएगा सुख और जान दर्म को ही धर्म जान प्रेम की तुछे रतान पीते युग बता रहे हैं साथ्य पत पे चल तो जान विश्णुपुरान विश्णुपुरान पिष्नो पुरा पिष्नो पुरा